ना गेंदबाजी आती है ना बल्लेबाजी आती है, पांड्या को सिर्फ मनमानी आती है। बच्चों की टीम राजस्थान ने दिखा दी असली औकात, रोहित भी देखते रह गए मुंह। बहुत चली हार्दिक की, मुंबई की बर्बादी के सबसे बड़े कारण बने तो गुस्से से लाल नीता अंबानी। एक एक मैच की हार का हिसाब हार्दिक से लेगा मैनेजमेंट, कप्तानी जाने पर लगी मोहर। यशस्वी ने थ्री इडियट वाले अंदाज में कर दी सेलिब्रेशन, सरेआम हार्दिक की हो गई भारी बेइज्जती। वर्ल्ड कप से पहले खुले हाथ तो आकाश अंबानी ने चल कर दी जायसवाल को बधाई। जिस मैदान पर खेलने में कांप रहे थे मुंबई के गेंदबाज और बल्लेबाजों के हाथ पांव, उसी मैदान पर राजस्थानी छोरों ने ला दिया था रनों का तूफान। सबसे ज्यादा तो यशस्वी के बल्ले ने ऐसा किया था परेशान कि मुंबई के फील्डर बाउंड्री से गेंद लाते लाते थक गए थे। राजस्थान रॉयल्स के युवा सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल ने I P L के अड़तीसवें मैच में मुंबई इंडियंस के खिलाफ सिर्फ उनसठ गेंदों में बेहतरीन शतकीय पारी खेली। उन्होंने कुल not out एक सौ चार रन बनाए। ये उनके I P L career का दूसरा और इस सीजन का पहला शतक रहा जिसे उन्होंने उनसठ गेंदों में पूरा किया। उनकी पारी की बदौलत ही राजस्थान रॉयल्स की टीम ने एक सौ अस्सी रन के टारगेट को महज एक विकेट खोकर हासिल कर लिया। लेकिन इस मैच को मुंबई जीत सकती थी, फिर कहां गलती हो गई और कैसे यशस्वी जायसवाल सिर्फ एक शतक से कई रिकॉर्ड तहस नहस कर बैठे, जरा देखते हैं। राजस्थान को यशस्वी और जोस बटलर की सलामी जोड़ी ने शानदार शुरुआत दिलाई। हालांकि चौहत्तर रन के कुल स्कोर पर बटलर पवेलियन लौट गए। इसके बाद यशस्वी ने कप्तान संजू सैमसन के साथ पारी को आगे बढ़ाया और अपना अर्धशतक पूरा किया। इसके बाद उन्होंने तेजी से बल्लेबाजी करते हुए उनसठ गेंदों में अपना शतक भी पूरा किया। उन्होंने सैमसन के साथ करीब एक सौ तेरह रन की पार्टनरशिप की। वो साठ गेंदों में नौ चौके और सात छक्कों के साथ एक सौ चार रन बनाकर नाबाद रहे। इस शतक के साथ यशस्वी के नाम बड़ा रिकॉर्ड दर्ज हो गया। वो I P L में दो शतक जड़ने वाले सबसे युवा बल्लेबाज हैं। उन्होंने दोनों शतक तेईस साल की उम्र से पहले लगाए। उन्होंने पहला शतक पिछले सीजन में एम आई के खिलाफ इक्कीस साल एक सौ तेईस दिन की उम्र में और दूसरा शतक भी एम आई के खिलाफ ही बाईस साल एक सौ सोलह दिन की उम्र में लगाया है। उनसे पहले तेईस साल की उम्र से पहले कोई भी दो शतक नहीं जड़ पाया है। यशस्वी के लिए यह सीजन अब तक कुछ खास नहीं रहा। वो पिछली सात पारियों में केवल एक सौ इक्कीस रन ही बना पाए थे। इस मैच में मुंबई जीत सकती थी अगर हार्दिक पांड्या अपनी मनमानी ना करते, रोहित शर्मा की बात सुन लेते। हार्दिक से दो बड़ी गलतियां हुई। पहली गलती तब हुई जब टॉस जीतकर बल्लेबाजी चुन ली, क्योंकि राजस्थान के पिच पर शाम के वक्त गेंदबाजी करना मुश्किल हो जाता है। ओस की वजह से गेंदबाज बॉल को ठीक से ग्रिप नहीं कर पाता, नतीजा कि एक्स्ट्रा रन बहुत जाते हैं और विकेट मिलने की संभावना कम हो जाती है। लेकिन रोहित शर्मा जैसे सीनियर्स और कोच से बिना किसी डिस्कशन के ही हार्दिक ने बल्लेबाजी चुन ली थी। दूसरी गलती तब हुई जब वो एक सौ उन्यासी रन के स्कोर के बावजूद जसप्रीत बुमराह को गेंदबाजी सौंपने की जगह हार्दिक ने खुद ही सबसे पहले गेंदबाजी करने के लिए बॉल थाम लिया। इस हार के साथ ही मुंबई की मुश्किल बढ़ गई और तय हो गया कि हार्दिक के हाथ से कप्तानी जाएगी और वर्ल्ड कप में खेलने का सपना भी टूट जाएगा। सिर्फ गेंदबाजी और बल्लेबाजी ही नहीं बल्कि मुंबई की फील्डिंग भी गली मोहल्ले के क्रिकेटर्स जैसे ही रहे।
जिस मुकाबले में मुंबई के बल्लेबाजों ने सरेंडर किया, वहीं पर यशस्वी जायसवाल ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए अपना फॉर्म वापस हासिल किया और सीधे वर्ल्ड कप के लिए दावेदारी ठोक दी। लेकिन मुंबई की हार के लिए हार्दिक पांड्या के साथ साथ मुंबई की खराब फील्डिंग भी जिम्मेदार रही। पहले तो यशस्वी जायसवाल का कैच छूटा, फिर संजू सैमसन का कैच अगर टिम डेविड पकड़ लेते तो राजस्थान पर दबाव बनाया जा सकता था। लेकिन आज तो जैसे मुंबई की पूरी टीम एक अलग ही दुनिया में थी। वैसे आपको यशस्वी जायसवाल की पारी कैसी लगी, हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।